हिंदुस्तान हंड्रेड के बाद जो बड़ी खबर इस वक्त की मिल रही है वो आपको बता देते हैं। सुशांत केस से जुड़ी हुई ये अहम खबर, Rhea Chakraborty के साथ आज एनसीबी पूछताछ कर सकती है। अहम खबर, Rhea Chakraborty से आज करेगी एनसीबी पूछताछ। बताया ये भी जा रहा है कि रिया को एनसीबी हिरासत में ले सकती है या फिर गिरफ्तारी भी हो सकती है। इसके पहले रिया के भाई शौविक को भी हिरासत में लिया गया था। कई घंटे लंबी पूछताछ चली थी और उसके बाद गिरफ्तारी हो गई थी। यह परसों का पूरा घटनाक्रम है। आज की अगर हम बात करें तो Rhea Chakraborty की गिरफ्तारी आज संभव है, हिरासत में लेकर के पूछताछ भी की जा सकती है। अहम खबर इस वक्त की। जांच एजेंसियों के रडार पर आए रिया एंड गैंग बुरी तरह से अब फंसते नजर आ रहे हैं। शोविक अपनी बहन के बिछाए जाल में फंस गया है। शोविक ने इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी के सामने जो खुलासा किया है उससे यह तय है कि अब रिया का बचना नामुमकिन है, क्योंकि अब तक की जांच इस ओर इशारा करती है कि रिया इस ड्रग नामा में बराबर की भागीदार थी।
सुशांत केस में रिया एंड गैंग अब कानूनी शिकंजे में फंसती जा रही है। आज रिया के भाई showik chakraborty और सुशांत के हाउसकीपर samuel miranda को नौ सितंबर तक एनसीबी के रिमांड में भेज दिया गया। अब रिया का बच पाना नामुमकिन समझा जा रहा है, क्योंकि अब तक की जांच इसी ओर इशारा करती है कि रिया इस ड्रगनामा के बराबर की भागीदार थी। रिया के गुनाहों की उल्टी गिनती कैसे शुरू हुई, इसे समझने के लिए उनके पार्टनर यानी भाई शोविक और samuel miranda की पूरी क्राइम फाइल आपके सामने रखते हैं। कोर्ट रूम में एनसीबी ने कहा, बासित परिहार का शोविक और मिरांडा से संपर्क हुआ था। शोविक का दूसरी गिरफ्तार आरोपियों के साथ उसका सामना कराना होगा। मादक पदार्थों की बिक्री और खरीद में शामिल नेटवर्कों का खुलासा करना होगा। शोविक का सामना दीपेश सावंत और Rhea Chakraborty से कराना जरूरी। दरअसल शोविक ने ही ड्रग पैडलर बासित परिहार से samuel miranda को मिलवाया था, लेकिन अब ड्रग के इसी नेटवर्क को रिया के सामने खंगाला जाएगा। ऐसा इसलिए क्योंकि रिया और शोविक के बीच भी ड्रग्स को लेकर हुई चैट जांच एजेंसी के पास है। ये Rhea Chakraborty और showik chakraborty के बीच हुई पंद्रह मार्च दो हज़ार बीस की व्हाट्सएप चैट है। इस दौरान दोनों के बीच क्या बातचीत हुई, पहले वो देख लीजिए।
क्या बड की जरूरत है? ओके, तो हम पांच ग्राम बड ले सकते हैं, इससे बीस सिगरेट बन जाएगी। रिया के लिए सवालों की जो लंबी लिस्ट तैयार है वो भी हम आपको बता दें। सवाल नंबर एक, आपकी व्हाट्सएप चैट सामने आई है, क्या आपने खुद की थी? अगर हाँ तो किसके साथ ड्रग्स को लेकर चैट की थी? सवाल नंबर दो, क्या आप भी ड्रग्स लेती हैं? अगर हाँ तो कौन कौन से ड्रग्स का सेवन करती हैं? सवाल नंबर तीन, आपके मोबाइल व्हाट्सएप चैट सबूत हैं कि आप न सिर्फ ड्रग्स की खरीद फरोख्त करती थी बल्कि खुद ड्रग्स का सेवन भी कर रही थी। सवाल नंबर चार, आप किस किस के लिए ड्रग्स मंगवाती थी? सवाल नंबर पाँच, आपकी सत्रह मार्च को शोविक के साथ की चैट में आप किसके लिए बर्ड की डिमांड कर रही हैं? यही सवाल वो कड़ियां हैं जो ड्रग्स की काली दुनिया में धंसे शोविक और उसकी गैंग के साथ सीधे Rhea Chakraborty को जोड़ते हैं। जाहिर है रिया के लिए इन सवालों का जवाब देना बेहद मुश्किल होने वाला है। Bureau report, Zee Media.
Uttar Pradesh की योगी सरकार अपराधियों और बाहुबलियों के पीछे हाथ धोकर पड़ गई है। योगी सरकार का बुलडोजर पूरे प्रदेश में घूम घूम कर अपराधियों के काले साम्राज्य को जमींदोज कर रहा है। प्रयागराज में बाहुबली नेता अतीक अहमद के करोड़ों की कीमत के दो मकान जमींदोज किए गए।
जुर्म के खंभों पर खून के गारे से बनी ये इमारत कभी बाहुबली नेता अतीक अहमद की दहशत की दास्तान बताती थी, लेकिन आज इसका वक्त पूरा हो चुका है। जिस इमारत की तरफ कभी लोग बुरी नजर डालने से कतराते थे, उसकी एक एक ईंट उखाड़ी जा रही है। ये सिर्फ अतीक अहमद की इमारत ध्वस्त नहीं हो रही है, इस इमारत के साथ ध्वस्त हो रहा है अतीक अहमद का वर्चस्व, उसका खौफ और उसका काला साम्राज्य। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में अतीक अहमद की दो बिल्डिंग्स पर बुलडोजर चलाने का काम प्रयागराज विकास प्राधिकरण ने किया। इन दोनों संपत्तियों की कीमत करोड़ों में थी, जो मिट्टी में मिला दी गई है। ये बिल्डिंग अतीक अहमद के साढ़ू और पच्चीस हजार के इनामी इमरान के नाम पर थी। इसके अलावा अतीक अहमद के नवाब यूसुफ रोड पर करोड़ों की एक इमारत पर भी प्रशासन ने बुलडोजर चलाकर उसे ध्वस्त कर दिया है। आरोप है कि अतीक अहमद के साढ़ू इमरान ने अवैध तरीके से सरकारी जमीन पर कब्जा करके निर्माण करवाया था, जिसे आज मुक्त करा लिया गया है। कार्रवाई के वक्त प्रयागराज विकास प्राधिकरण के साथ ही नगर निगम की टीम भी मौके पर मौजूद थी।
राज्य सरकार की नजूल की भूमि है, तो एक तो भूमि का स्वामी राज्य सरकार है, दूसरा ये निर्माण भी अवैध है, तो इस निर्माण को ध्वस्त करा के इस भूमि को हम लोग कब्जा वापस प्राप्त कर लेंगे, री एंट्री कर लेंगे। अवैध निर्माण तोड़ करके सरकारी भूमि कब्जा वापस प्राप्त कर लेंगे, फिर एक इसी पब्लिक पर्पज़ के लिए ये भूमि उपयोग होगी।
दरअसल कानून को अपनी उंगली पर नचाने वाले अतीक अहमद को भी अब कानून और उसकी ताकत का एहसास हो चुका है। अब तक अतीक की पच्चीस करोड़ की संपत्ति सीज हो चुकी है और उससे जुड़े उनतालीस लोगों की हिस्ट्री शीट खोली जा चुकी। अतीक के परिवार के बारह लाइसेंसी हथियार भी रद्द हो चुके हैं। अतीक की पत्नी और भाई के लाइसेंस निरस्त किए गए। भाई अशरफ के पिस्टल थाने में जमा कराई गई है। तीन जुलाई को भाई अशरफ को गिरफ्तार किया गया। अतीक की लाइसेंस से पिस्टल और एन पी बी राइफल को बरामद कर जमा कराया गया। अतीक से जुड़े छब्बीस लोगों के हथियारों के लाइसेंस भी रद्द कर दिए गए हैं। प्रयागराज पुलिस ने अतीक के छह बैंक खातों को सीज कर दिया। छह मकान, छह प्लॉट, एक जिप्सी और एक लैंड क्रूजर गाड़ी जब्त कर ली गई। उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने गुंडों, बाहुबलियों और माफिया के खिलाफ स्पेशल ऑपरेशन चला रखा है, जिसके तहत अब तक इकतालीस महीने में चालीस गैंगस्टर पर योगी सरकार का बुलडोजर चल चुका है और तीन सौ तीस करोड़ की संपत्ति भी जब्त की जा चुकी है। Bureau report, Zee Media.
Zee Hindustan के स्टिंग ऑपरेशन आइडेंटिटी का बड़ा असर हुआ है। हमने आपको दिखाया था कि किस तरह से करोड़ों लोगों से जुड़े हुए सरकारी डेटा की कालाबाजारी हो रही है और इस खुलासे से पूरा देश हिल उठा। लोग हैरान हो गए और सरकार भी चौंक गई। केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर ने इस स्टिंग ऑपरेशन की तारीफ की है, इसे सफल बताया है और इसके साथ ही इनकम टैक्स विभाग से जुड़ी हुई कमियों को दूर करने का भरोसा भी दिया है।
Zee Hindustan के ऑपरेशन आइडेंटिटी का बड़ा असर, Zee Hindustan के एक्सक्लूसिव खुलासे का बड़ा असर, करोड़ों लोगों से जुड़े सरकारी डेटा की कालाबाजारी पर Zee Hindustan के खुलासे से पूरा देश हिल उठा। लोग हैरान रह गए और सरकार भी चौंक गई। ऑपरेशन आइडेंटिटी के जरिए Zee Hindustan ने आपको दिखाया था कि किस तरह करोड़ों हिंदुस्तानियों की पहचान मिटाने की साजिश रची जा रही है।
हमने खुलासा किया था कि किस तरह सरकारी पहचान पत्रों की लग रही है ऑनलाइन मंडी, जिसके जरिए कोई भी आतंकी कल को असली से बिल्कुल मिलता जुलता फर्जी राशन कार्ड, पैन कार्ड और ड्राइविंग लाइसेंस बना सकता है। अब केंद्र सरकार ने इसे गंभीरता से लिया है। केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा है कि वो इनकम टैक्स विभाग की खामियों को दूर करेंगे। वित्त राज्य मंत्री ने जी हिंदुस्तान के ऑपरेशन आइडेंटिटी को देश की सुरक्षा के लिहाज से सफल मुहिम बताया है। जी हिंदुस्तान ने ऑपरेशन आइडेंटिटी में आपको बताया था कि किस तरह गुमनाम गैंग सरकारी राशन कार्ड से लेकर पैन कार्ड और ड्राइविंग लाइसेंस तक का असली डेटा न सिर्फ ऑनलाइन बेच रहा है, बल्कि इसमें छेड़छाड़ की कोशिश भी हो रही है। ऑपरेशन आइडेंटिटी के खुलासे के जरिए जी हिंदुस्तान ने देश को आगाह किया था कि इस राष्ट्र विरोधी गतिविधि की वजह से आतंकी बड़ी साजिश को अंजाम दे सकते हैं। वे कहीं भी छिप सकते हैं, वे टेरर फंडिंग का नेटवर्क चला सकते हैं। हमने आपको बताया था कि इसके जरिए रोहिंग्या और बांग्लादेशी घुसपैठिए भी अपनी पहचान छिपा सकते हैं, नागरिकता का दावा कर सकते हैं, सी ए ए और एन आर सी के मकसद को नाकाम कर सकते हैं। जी हिंदुस्तान के इस ऑपरेशन के खुलासे की जद में आए देश विरोधी गैंग के खिलाफ अब जल्द ही बड़ा एक्शन हो सकता है। Bureau report, Zee Media.
एक ब्रेक के लिए यहां पर हम रुक रहे हैं, लेकिन ब्रेक के उस पार है सुरवंदना।